हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल PRADEEP EDUFUN में। जैसे कि हम डेली आपके लिए लेकर के आते हैं इंग्लिश के पाँच इंपॉर्टेंट वर्ड्स जो कि आपके एग्जाम के लिए या आपकी इंग्लिश वोकेबलरी के लिए बहुत ही अच्छे हो सकते हैं। तो आप डेली हमारे यहाँ चैनल के साथ जुड़े रह करके इनको प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आइए आज के पाँच इंपॉर्टेंट वर्ड्स क्या हैं वो देख लेते हैं। तो हमारा पहला वर्ड है कॉन्ग्रीगेट। कॉन्ग्रीगेट मतलब एकत्रीकरण करना, यानी कि इकट्ठा होना एक साथ। अभी यहाँ पर हमने इमेज दिखाया है, इमेज में क्या दिखा रहे हैं, एक बीच है, बीच के तरफ बहुत सारे जो यंग जनरेशन है वो आती है अक्सर अपनी वेकेशंस को एंजॉय करने के लिए। तो यहाँ पर हमने बीच के पास बहुत सारी जनरेशन दिखा रखी है, यंग जनरेशन जो मोस्टली क्या है टीनेजर्स होते हैं, जो अपनी वेकेंट यानी जो हॉलीडे होते हैं, जो समर वेकेशन होती है, उनको एंजॉय करने के लिए आते हैं। तो हमारा सेंटेंस क्या है यहाँ पर, during the summer teenager often congregate at the beach, यानी कि अक्सर क्या करते हैं जो यंग जनरेशन यानी टीनेजर्स हैं वो अपनी छुट्टियाँ बिताने के लिए कहाँ इकट्ठा होते हैं, बीचेस पर। तो हमारा नेक्स्ट वर्ड देख लेते हैं। Next word is paranoia. Paranoia मतलब संदेह का मिथ्या भ्रम, यानी कि आपको क्या हो रहा है, संदेह है और आपको भ्रम में रखा, या आपका माइंड आपको भ्रम में रख रहा है। तो अभी जे यहाँ पर एक इमेज दिखाया हमने, इमेज में क्या दिखा रहे हैं कि बैंक से क्या है, मोस्टली उसको डर लगा रहता है कि बैंक से चोरी हो सकता है पैसा। तो एक पर्सन क्या करता है, अपने पैसे को अपने घर में ही रखता है। तो हमारा सेंटेंस भी उसको कुछ उसी तरीके से बनाया है, Jake kept his money under his mattress because of his paranoia about crook bankers, यानी जो बैंकों की जो उनकी पॉलिसी है उसको लेकर के उसके दिमाग में डर बना हुआ है और उस वजह से अपना पैसा वो कहाँ रखता है, अपने घर ही रखता है, यानी मैट्रेस यानी अपने गद्दों के नीचे पैसों को रखना ज़्यादा पसंद करता है। नेक्स्ट वर्ड देख लेते हैं, एग्जॉर्बिटेंट। एग्जॉर्बिटेंट मतलब बहुत ज़्यादा, यानी कोई भी कीमत है, यानी कोई भी कोई प्रोडक्ट आप लेते हैं, कोई भी खाने का आइटम है, कुछ भी है, आप फाइव स्टार होटल में जाएंगे तो आपको एक छोटा सा आइटम का भी बहुत ज़्यादा पे करना होगा। तो उसके लिए हमने यहाँ पर यूज़ किया एग्जॉर्बिटेंट। एग्जॉर्बिटेंट मतलब बहुत ज़्यादा। यहाँ पर इमेज दिखाया है, इमेज में क्या है, उसने कोई भी ऑर्डर किया रेस्टोरेंट में जाकर के, उसका जब बिल आया तो बिल उसने देख करके बहुत घबरा गया। क्यों? क्योंकि वो अमाउंट बहुत ज़्यादा था। तो यहाँ पर हमने सेंटेंस क्या लिखा है, the luxury hotel charges an exorbitant rate rupees four thirty for a single cheese burger, यानी एक सिंगल चीज़ बर्गर को उसने कितना पे किया, फोर थर्टी, जो कि क्या था, बहुत ज़्यादा था। नेक्स्ट वर्ड देख लेते हैं। Next word is abruptly. Abruptly मतलब शीघ्रता से, यानी अचानक ही, कोई भी ऐसा काम जो अचानक से हो जाता है उसको हम बोल देते हैं शीघ्रता या अचानक से। तो यहाँ पर हमने एक इमेज दिखाया है, इमेज में क्या है, एक जो कोई, कोई पर्सन है अपनी कार निकाल रहा था पार्किंग से और अचानक ही क्या हुआ, एक पेड़ उसके ऊपर आकर के गिर गया। तो सेंटेंस हमारा क्या है, before I could move my car out of the driveway the tree fell abruptly and crushed the vehicle, यानी कि जैसे अपनी गाड़ी निकालने की कोशिश कर सका, वो अपना गाड़ी निकाल रहा था पार्किंग से, अचानक ही एक पेड़ आकर के उसकी गाड़ी के ऊपर गिर गया और उसकी गाड़ी का पूरा का पूरा नुकसान हो गया। नेक्स्ट वर्ड हमारा है विसियस। विसियस मतलब, अ, कष्टदायक, यानी कोई भी ऐसी प्रॉब्लम जिससे कि आपको बहुत ज़्यादा कष्ट हो रहा है उसको हम बोल सकते हैं विसियस। यहाँ पर हमने एक वुमन दिखाया है, उसको क्या है, माइग्रेन पेन हो रहा है, उसकी वजह वो उसके वो दर्द कैसा बना हुआ है उसके लिए कष्टदायक। तो यहाँ पर हमारा सेंटेंस क्या है, Jenny suffering from vicious migraine, यानी कि जेमी, जेनी कोई पर्सन है वो क्या कर रहा है, सफ़र कर रहा है फ्रॉम विसियस, यानी एक कष्टदायक माइग्रेन से।
तो ये थे हमारे पांच इंपॉर्टेंट वर्ड। अब हमने इनको इमेज के थ्रू रिकॉल करने की कोशिश करेंगे। आप ट्राई कीजिए। जैसे ये हमारा इमेज है, इस इमेज से हमें क्या याद आ रहा है, यानी कि यहाँ पर क्या हो रहे हैं, लोग इकट्ठा हो रहे हैं। इकट्ठा होने मतलब एकत्रीकरण, और ये हमारा क्या है, कॉन्ग्रीगेट। और हमारा <clears throat> इस इमेज को देखिए आप, इसको इमेज के देख कष्टदायक है जो भी हमने देखा था, तो ये हमारा है विसियस। ये इमेज देख कर क्या आ रहा है, यहाँ पर इमेज इससे हमें ये रिकॉल कर रहे हैं कि प्राइस क्या है, बहुत ज़्यादा बढ़े हुए हैं, और बढ़े हुए प्राइस को हम क्या बोलते हैं, एग्जॉर्बिटेंट। और उसके एक दिमाग में एक मिथ्या भ्रम जो कि हमें इस इमेज से याद आता है, यानी एक भ्रम है उसके दिमाग में, उसके लिए हमारा वर्ड है पैरानोआ। और अचानक से यहाँ इमेज को देख करके हमारा अचानक से पेड़ गिर गया, तो ये हमारा वर्ड है एब्रप्टली। तो आप भी ट्राई कीजिए कि इन सारे वर्ड्स को एक बार इमेज को पॉज कीजिए और अपने दिमाग से रिकॉल करने की कोशिश कीजिए। इमेज के थ्रू आप रिकॉल करेंगे तो आपको ज़्यादा लंबे समय तक याद रहेगा। और ट्राई कीजिए कि इन सभी वर्ड को आप कम से कम दो या तीन सेंटेंस में ट्रांस कन्वर्ट करें और उनको कन्वर्ट करके अपना कोई पैराग्राफ डेली ट्राई करें कि अपना एक पैराग्राफ लिख पाएँ। तो ये थे हमारे कुछ पांच इंपॉर्टेंट वर्ड्स जो हम आपके लिए डेली लेकर के आते रहते हैं। और हमारे चैनल के साथ बने रहिए, लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब करें और अपने ज़रूरतमंद फ्रेंड के साथ इसको शेयर करना ना भूलें। तो thanks for watching.